सरकार की गलत नीतियों के कारण छात्र बेरोजगार रह जाते हैं तो कभी कूवेवस्था के कारण वर्सों से मेहनत कर रहे छात्र छात्राओं के भविस्य को नजर अंदाज कर दिया जाता है इसी का नतीजा है कि रेलवे एंटी पीसी का रिजल्ट आते छात्र आक्रोस इत हो गए छात्रों द्वारा किये जा रहे मांगों को अंसुना करने पर लगतार तीसरे दिन भी आंदोलंज जारी रहा बिहार के गया नवादा और जहानाबाद समित अन्य जिलों में छात्रों का अक्रोस बढ़ता जा रहा है कभी रेल पट्री को नुकसान पहुँचाया जा रहा है तो कहीं सरकारी संपत्तियों को छतिगरस्त किया जा रहा है हाला कि कुछ लोगों का यह भी मानना है कि चात्रों की भीर में असमाजिक तत्तों घुसकर उत्पात मचा रहे हैं जिसका खामियाजा सब को भुगतना पर रहा है इन सब के बाद सरकार ने भी संग्यान लेते हुए कमिटी का गठन कर जाँच का आदेश दिया है साथी चार मार्च तक जाँच रिपोर्ट सरकार के हवाले करने का निर्देश कमिटी को दिया है देखिए उपद्रभियों द्वरा कैसे ट्रेन को आग के हवाले किया गया है लेखिए लेखिए सरकार को यह वर रखिए उया है है जाँच अब कर दो च.च्च्च त.व.ट.ट.घ.च.ख.जग्च म.ण.षच.बग्च.बग्च.षबग्च.ट.प।